हेलो बच्चों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Diyash Kumar में फिर से एक बार स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग पवन ऊर्जा यानी कि Wind Energy और पवन फॉर्म यानी कि Wind Form के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि पवन ऊर्जा यानी कि Wind Energy क्या है। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में सौर ऊर्जा पढ़ाया था और मैंने आपको वहाँ बताया था कि सौर ऊर्जा यानी सूरज से जो ऊर्जा प्राप्त होगा उसी को सौर ऊर्जा बोलेंगे। उसी प्रकार से यहाँ पर है पवन ऊर्जा। तो देखिए इसका जो नाम है इसी में उत्तर छुपा हुआ है। पवन ऊर्जा यानी क्या, जो ऊर्जा हमें पवन से प्राप्त होगा। बात समझ रहे हैं, जो ऊर्जा हमें पवन से प्राप्त होगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, पवन ऊर्जा बोलेंगे। तो इसका डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से है, जब पवन तेज गति के साथ चलती है तो ये पवन चक्की के पंखों को घुमा देती है, जिसके कारण ऊर्जा उत्पन्न होती है। इस ऊर्जा को पवन ऊर्जा कहते हैं। जैसे कि आप नीचे जो चित्र देख रहे हैं, ये चित्र पवन चक्की का है। जब पवन तेज गति के साथ चलती है, जब पवन तेज गति के साथ चलती है तो क्या होता है, तो ये पवन चक्की के पंखों को घुमा देती है और ये जो पवन चक्की में लगा हुआ जो पंखा है इसको क्या करता है, घुमा देता है, जिसके कारण ऊर्जा उत्पन्न होती है और इसी ऊर्जा को हम लोग क्या बोलते हैं, पवन ऊर्जा बोलते हैं। ठीक है, तो आपने पवन ऊर्जा यानी कि Wind Energy के बारे में जाना। अब हम लोग देखते हैं इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस। हमारे पास जो क्वेश्चन है यह कुछ इस प्रकार से है, पवन ऊर्जा प्राप्त करने के लिए पवन की न्यूनतम चाल कितनी होनी चाहिए। जैसे कि अभी हमने पढ़ा पवन ऊर्जा के बारे में, क्या पवन ऊर्जा में हमने पढ़ा कि जब पवन तेज गति के साथ चलती है तो जो पवन चक्की में लगा हुआ पंखा है उसको घुमा देती है, जिसके कारण हमें ऊर्जा उत्पन्न होती है और उसी ऊर्जा को हम लोग क्या कहते हैं, पवन ऊर्जा कहते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है कि पवन ऊर्जा प्राप्त करने के लिए पवन का जो स्पीड होगा, पवन का जो चाल होगा, वह न्यूनतम चाल कितना होना चाहिए। तो न्यूनतम चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी एक घंटा में 15 किलोमीटर इसका स्पीड होना चाहिए, तभी हम लोग पवन ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग आगे बात करते हैं पवन फॉर्म के बारे में, यानी कि Wind Form क्या है। तो देखिए, चूंकि एक पवन चक्की से प्राप्त ऊर्जा की मात्रा बहुत कम होती है, जिसके कारण एक विशाल क्षेत्र में बहुत सारे पवन चक्की को लगाया जाता है।
इस विशाल क्षेत्र को पवन फॉर्म कहते हैं। जैसे कि मैंने आपको वहाँ पर सौर पैनल बताया था, सौर पैनल में भी हमने उसी तरह का बात किया था कि सौर सेल जो होते हैं उसमें बहुत ही कम मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होता है, जिसके चलते हम लोग क्या करते हैं, सौर सेलों को एक निश्चित क्रम में जोड़ते हैं, जिसको हम लोग सौर पैनल कहते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर जो पवन चक्की है, पवन चक्की को हम लोग क्या करते हैं, एक बड़े क्षेत्र में, एक विशाल क्षेत्र में बहुत सारे पवन चक्की को लगाते हैं, जिससे हमको क्या होता है, अधिक मात्रा में ऊर्जा मिलता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पवन फॉर्म कहते हैं। तो इसका डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से था, चूंकि एक पवन चक्की से प्राप्त ऊर्जा की मात्रा बहुत कम होती है, पवन चक्की से ऊर्जा जो प्राप्त होगा वह बहुत ही कम मात्रा में प्राप्त होता है, जिसके कारण एक विशाल क्षेत्र में बहुत सारे पवन चक्की को लगाया जाता है। इस विशाल क्षेत्र को पवन फॉर्म कहते हैं। तो पवन फॉर्म के बारे में आप समझ गए। अब आगे बात करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन के ऊपर, पवनों का देश किस देश को कहते हैं, यानी पवनों का देश किस देश को कहा जाता है? तो इसका उत्तर है डेनमार्क। डेनमार्क को हम लोग पवनों का देश कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने पवन ऊर्जा यानी कि Wind Energy और पवन फॉर्म यानी कि Wind Form के बारे में जाना, और यहाँ पर हम लोगों ने जाना कि पवनों का देश किस देश को कहा जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.